अगर आप टैरो में ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और इसी से ही रिलेटेड अगर आपके मन में कुछ सवाल हैं, कुछ डाउट्स हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, I also have a free webinar on this, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी सवाल हैं वो क्लियर हो जाएंगे, या फिर आप डायरेक्टली हमें स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। तो जो भी आपके लिए कन्वीनियंट है वो आप कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2024 की लव टैरो रीडिंग। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आपकी क्या एनर्जीज होंगी, फाइनली मई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2024 की लव टैरो रीडिंग। Sagittarius आप लोगों के लिए देखेंगे मई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है व्हील ऑफ फॉर्चून। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या मई स्टार्टिंग में कुछ चेंजेस आपके Relationship में, लव लाइफ में या फिर पर्सनल फ्रंट के किसी एरिया में रहते हुए दिख रहे हैं। और ये चेंजेस सबके लिए डिफर करेंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। और कहीं देखिए इन द प्रोसेस या फिर अदरवाइज भी चीज़ें या तो बहुत स्पीड से आगे बढ़ रही हैं या फिर आप थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं। एंड डीपर लेवल के लिए इंटीमेट मीटिंग का कार्ड कहता है कि एक क्लोजनेस, एक इंटीमेसी आप अपने Partner के साथ चाह रहे हैं। और देखिए इस हिसाब से व्हील ऑफ फॉर्चून के कार्ड को देखें तो हो सकता है कि अगेन Sagittarius आप थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं, बहुत स्पीड से चीज़ों को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं। और कहीं देखिए इन द प्रोसेस एक इमेच्योर एनर्जीज भी आपकी रहती हुई दिख रही हैं। पेज ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड लिटरली यू नो एक ऐसी फीलिंग की बात करता है जहाँ पे इमेच्योरिटी की वजह से सब कुछ खो दिया या फिर इश्यूज और प्रॉब्लम्स रहे। जैसे कि मैंने आपको हमेशा कहा है टैरो गाइडेंस के लिए होता है और मई स्टार्टिंग के लिए गाइडेंस अगर हम आप लोगों के लिए देखें तो यहाँ पे देखिए पेज ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड बहुत क्लियरली आपको कहता है कि इमेच्योर तरीके से अगर आप चीज़ों को डील करते हुए पाएँ तो ज़रूर उसको चेक करके करेक्ट करें। एंड साथ ही साथ अगर आप बहुत इम्पल्सिव हो रहे हैं तो इस चीज़ को भी चेक करके करेक्ट करें। डीपर लेवल के लिए the dark night of the soul का कार्ड कहता है मन ही मन आप काफ़ी परेशान हो रहे हैं, कोई चीज़ आपको बॉदर कर रही है, कोई चीज़ कहीं you know आपको मायूस कर रही है। हो सकता है कि आप क्लियरली चीज़ों को नहीं देख पा रहे हैं, एक ब्लैंक सी एनर्जीज हो रही है, छोटे मोटे इश्यूज मसले आ रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी सब Sagittarius के लिए डिफर करेगा, लेकिन the dark night of the soul के ऊपर पेज ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड है, तो फिर से कहूँगी कि आपको मिड मे में ऐसा लग सकता है कि भाई इमेच्योरिटी की वजह से या फिर you know एक स्टबन ज़िद्दी वाली एनर्जीज की वजह से या इम्पल्सिव होने की वजह से चीज़ों चीज़ें ख़राब हुई, इश्यूज और मसले हुए। एंड देखिए एंड मे के लिए टचिंग वन अनदर का कार्ड कहता है कि आप अपने Partner के साथ एक फिजिकल इंटीमेसी या फिर एक क्लोजनेस, एक you know बहुत डीप इंटरेक्शंस, बातचीत, या फिर से मैं कहूँगी कि बहुत एक डीप कनेक्ट या फिजिकल कनेक्ट, फिजिकल प्रेजेंस चाहते हुए दिख रहे हैं। एंड सरफेस लेवल के लिए एट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है या तो इसीलिए आप ओवर एफर्ट, ओवर मेहनत इस Relationship में कर रहे हैं। अब देखिए ये मेहनत सबके लिए डिफर करेगी, कुछ के लिए साइलेंट रह के भी एक मेहनत होती है, या फिर माइंड में हरदम ये चीज़ चलते रहना, या फिर you know literally action initiatives लेना। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको कहूँगी Sagittarius, जब भी, भी कोई भी चीज़ हम ओवर करते हैं ना तो कहीं उस चीज़ को हम ख़राब करते हैं। तो आप अगर एफर्ट करना चाहते हैं करें, लेकिन एक बैलेंस मेंटेन करते हुए, ओवर कुछ भी ना करें। और कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि मन ही मन बहुत एक डीप कनेक्ट आप चाह रहे हैं, physical connect, physical presence, physical you know एक टच Partner के साथ चाह रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए स्पेसिफिकली एंड मे के लिए देखें तो आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट पे फोकस कर रहे हैं या फिर you know अपने माइंड को थोड़ा सा डाइवर्ट कर रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहले कार्ड्स हैं six of swords and looking at one another. और सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि एक मूवमेंट, एक शिफ्ट उनकी तरफ से भी आ रही है। आपकी तरफ से भी हमने देखा बहुत स्पीड से, बहुत तेज़ी से हो रहा है ये मूवमेंट, ये शिफ्ट आ रही है, और आपके Partner की तरफ से भी आ रही है। और देखिए यहाँ पे सबसे पहली चीज़ सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है या तो आपके Partner ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, या फिर कुछ change of place, change of location उनके लिए हो रहा है, या फिर किसी भी तरीके के चेंजेस वो भी चाह रहे हैं या फिर हो रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए लुकिंग एट वन अनदर का कार्ड कहता है कि मुड़ मुड़ के आपकी तरफ देख रहे हैं। अब देखिए कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि एक डिस्टेंस वो क्रिएट कर रहे हैं। ये डिस्टेंस अगेन सब Sagittarius के Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए फिजिकल लेवल पे डिस्टेंस हो सकता है, कुछ के लिए मेंटल इमोशनल लेवल पे डिस्टेंस हो सकता है, लेकिन जो भी डिस्टेंस अगर वो क्रिएट कर रहे हैं तो आपको you know मुड़ कर देख ज़रूर रहे हैं, आप पे उनकी नज़र है, आपको स्टॉक कर रहे हैं।
एंड मिड मे के लिए to be in love and temperance के कार्ड ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करते हैं। बहुत एक स्ट्रॉन्ग कनेक्ट आपके साथ वो महसूस करते हुए दिख रहे हैं, आपके लिए बहुत प्यार मोहब्बत महसूस करते हुए दिख रहे हैं, आपके साथ कंपेनियनशिप चाहते हुए दिख रहे हैं, आपके साथ एक टुगेदरनेस चाहते हुए दिख रहे हैं और बहुत बैलेंस तरीके से कहीं चीज़ों को भी डील करते हुए दिख रहे हैं। आपके साथ एक यूनियन भी चाहते हुए दिख रहे हैं। डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को ट्राई करके you know इस Relationship में कैसे एक ब्यूटीफुल एनर्जीज हों उस पर फोकस करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन कहीं एंड में के लिए two of pentacles reverse and trust के कार्ड्स कहते हैं, बहुत उनकी अप एंड डाउन वाली एनर्जीज रह सकती हैं। ना तो वो कम्प्लीटली आ रहे हैं, ना वो कम्प्लीटली जा रहे हैं, या फिर डिसीजन चॉइस लेना है नहीं ले पा रहे हैं, या एक से ज़्यादा चीज़ें मैनेज कर रहे हैं अपनी लाइफ में और कहीं इसीलिए किसी भी चीज़ को बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं या मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, या Relationship सफ़र कर रहा है। सफ़र नॉट इन दैट सेंस की कोई परेशानी हो रही है, Relationship पे उतना फोकस नहीं कर पा रहे हैं, तो बहुत एक up and down in and out वाली एनर्जीज आपके Partner की रहती हुई दिख रही हैं। जो भी सरफेस लेवल के लिए हो, डीपर लेवल के लिए ट्रस्ट का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। या तो वो बहुत कॉन्फिडेंट है आपको लेकर, या ओवर कॉन्फिडेंट है आपको लेकर, या फिर you know उनको ऐसा लगता है कि आपका और उनका बहुत एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, बहुत एक ट्रस्ट इस कनेक्शन पे या यूनिवर्स पे उनको है। तो देखिए मन ही मन फिर से कहूँगी बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज आपके लिए इस Relationship के लिए हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए उतना मैनेज नहीं कर पा रहे हैं। अगेन हो सकता है कि बहुत सारी चीज़ें उनकी लाइफ में चल रही हैं, बहुत सारी चीज़ों में उनकी इन्वॉल्वमेंट है और कहीं उस तरीके से इस Relationship पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं, टाइम एनर्जी नहीं दे पा रहे हैं, उतना अटेंशन नहीं दे पा रहे हैं। और अब देखते हैं कि मई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मई स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे हार्मनी एंड पीस के कार्ड्स कहते हैं। जो भी आपकी एनर्जीज हों, जो भी आपके Partner की एनर्जीज हों, डीपर लेवल के लिए मन ही मन आप दोनों ही एक दूसरे के लिए लव, केयर, प्यार, मोहब्बत महसूस करते हुए दिख रहे हैं। And six of cups reverse का कार्ड कहता है कि एक दूसरे के साथ you know अपनी पुरानी बातें, अपनी पुरानी मेमोरीज शेयर करते हुए दिख रहे हैं। स्पेसिफिकली अगर नया नया आपका कनेक्शन हुआ है और अगर आप काफ़ी टाइम से एक दूसरे से कनेक्टेड हैं तो पुरानी बातों को याद करते हुए दिख रहे हैं, जो भी अच्छे पल बिताए उन पे फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे कुछ Sagittarius या फिर उनके Partner के लिए हो सकता है पास्ट से कोई चीज़ आ रही है और कहीं करंट सिचुएशन को इफेक्ट कर रही है, करंट सिचुएशन यू नो पे असर डाल रही है। अब फिर से कहूँगी सब Sagittarius और उनके Partner के लिए डिफर करेगा, लेकिन यहाँ पर एक तो प्यार मोहब्बत वाली बातें होती हुई दिख रही हैं, लेकिन साथ ही साथ कुछ गिल्ट या फिर माइनर इश्यूज, मसले या फिर माइनर कंप्लेनिंग, कंप्लेन आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की दूसरे जन से रहती हुई दिख रही है, या पास से कोई चीज़, कोई इंसान आता हुआ दिख रहा है जिसकी वजह से छोटे-मोटे इश्यूज, मसले तो हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे द वियर एंड टीयर का कार्ड कहता है जो एक यू नो टाइम के साथ इश्यूज, मसले होते हैं, जैसे एक मेंटेनेंस कोई भी चीज़ मांगती है, अगर घर है तो वो भी मेंटेनेंस मांगता है, कुछ टाइम बाद आपको पेंट पॉलिश करना पड़ता है और हमारी फिजिकल बॉडी भी मेंटेनेंस मांग-, मांगती है, तो टाइम के साथ एक वियर एंड टीयर होता है। इसी तरीके से Relationship भी मेंटेनेंस मांगता है, क्योंकि जब हम बहुत टाइम से किसी के साथ होते हैं या फिर नए-नए भी कनेक्ट हुए हैं, कुछ टाइम हो गया है, तो फिर चीज़ें ना बड़ी एक मोनोटनस हो जाती हैं, एक रूटीन वाली हो जाती हैं, और ऐसे में कुछ नया करना या फिर कुछ एक ऐसी चीज़ करना जिससे कि एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट आए, फिर से एक चीज़ें रिवाइव हों या फिर एक you know energy levels high हों, वो करना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर देखिए the wear and tear of time का कार्ड कहता है कि टाइम के साथ जो इश्यूज, मसले आते हैं वो आ रहे हैं, और गाइडेंस के लिए मैंने आपको बताया कि कुछ करें जिससे कि एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट इस Relationship में फिर से आए। सरफेस लेवल के लिए द एम्प्रेस रिवर्स का कार्ड कहता है आप दोनों में से कोई एक जन या तो ओवर केयरिंग, ओवर लविंग हो रहे हैं, या फिर कोई जन अपने ऊपर ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं, या फिर लव, प्यार, मोहब्बत तो है लेकिन सही तरीके से आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं। और कहीं देखिए एंड मे के लिए द स्प्रिंग का कार्ड कहता है नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं, नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, और स्प्रिंग कहीं बहुत एक फ्रेशनेस की बात करती है। देखिए जब भी स्प्रिंग का सीज़न आता है तो छोटे-छोटे हरे-हरे पत्ते पेड़ों पे होते हैं और वेदर भी बड़ा अच्छा होता है, ना गर्मी होती है ना ठंड होती है। तो कहीं देखिए एक बहुत ब्यूटीफुल सी एनर्जीज आप दोनों ही इस Relationship में क्रिएट करना चाहते हैं, और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ अगर थोड़ा सा अपना परसेप्शन बदलना पड़े या फिर थोड़े से कॉम्प्रोमाइजेस, एडजस्टमेंट्स करने पड़े, तो उसके लिए आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक रेडी रहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ देखिए एक स्टक एनर्जीज भी रह, रहती हुई दिख रही हैं। तो अब यहाँ पे देखिए सर्कमस्टांसेस, सिचुएशन की वजह से भी ये एक स्टक एनर्जीज हो सकती हैं, क्योंकि आपके लिए हमने देखा कि आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। कभी-कभी होता है ना एकदम से इतना ज़्यादा काम आ जाता है कि हम उसको अवॉइड नहीं कर पाते हैं और कहीं बाकी लाइफ के एरियाज़ पे हम उतना फोकस नहीं कर पाते हैं या फिर वो निगलेक्ट होते हैं। और आपके Partner के लिए भी देखिए एक से ज़्यादा चीज़ों में इन्वॉल्वमेंट रहती हुई दिख रही है, तो हो सकता है इस वजह से वो भी Relationship पे इतना फोकस नहीं कर पा रहे हैं और Relationship आप दोनों की ही तरफ से निगलेक्ट हो रहा है। और देखिए ये एक जो सिचुएशन सर्कमस्टांसेस मेरे माइंड में आए, मैंने आपको बताया सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस रहेंगी, लेकिन कहीं एंड में के लिए एक स्टक एनर्जीज रह रही हैं, साथ ही साथ आप दोनों में से कोई एक या आप दोनों ही कॉम्प्रोमाइजेज एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं और थोड़ा सा अपना नज़रिया बदल कर चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए देखिए Relationship में ठीक ठाक चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं, एक फ्रेशनेस, एक नई बिगनिंग, एक बहुत you know नए अंदाज से चीज़ों को आप दोनों या तो कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए मई 2024 की लव Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।